दोस्तों, मंगलवार के दिन ये अचूक उपाय कर लेना, पूरा घर पैसों से भर जाएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव। दोस्तों, जब भाग्य और किस्मत दोनों रुक जाए और हर कदम पर आपको बस ठोकर ही ठोकर मिले, तो निराश होने की बजाय केवल बजरंग बली की शरण में चले जाना, वो आपकी हर परेशानी दूर कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, आचार्य प्रदीप मिश्रा जी कहते हैं कि जब आपकी जिंदगी में नाकामयाबी आपके पीछे हाथ धोकर पर गई हो और लाख जद्दोजहद करने के बाद भी आप अपनी जिंदगी में सफल नहीं हो पा रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में केवल हनुमान जी हैं जो आपको बचा सकते हैं, क्योंकि आखिर यह महादेव के रुद्र अवतार जो हैं। तो मंगलवार वाले दिन हनुमान जी का यह विशेष उपाय आपकी बंद परी किस्मत के तालों को चुटकियों में खोल सकता है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं आचार्य जी का वो उपाय, तो वीडियो को अंत तक हमारे साथ जरूर बने रहिएगा। उससे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, Sanyasi GK चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव जरूर लिख दीजिएगा। दोस्तों, गुरुजी कह रहे हैं कि इस संसार में शायद ही कोई ऐसा इंसान है जो अपने जीवन से परेशान न हो और उसके लिए सफलता के सारे दरवाजे पर ताला लग चुका है। तो ऐसे में गुरुजी के अनुसार केवल बालाजी महाराज ही हैं जो आपकी मदद कर सकते हैं, क्योंकि हनुमान जी को कलयुग का देवता माना जाता है और उन्हें अमृता का वरदान भी मिला हुआ है। और अष्ट सिद्धि और निधियों के झाता हनुमान जी के पास बल, विद्या, बुद्धि मौजूद है और कलयुग के अंत के संसार में सभी मौजूद रहेंगे। ऐसे में गुरुजी कहते हैं कि हनुमान जी का जन्म मंगलवार के दिन हुआ था और इसलिए मंगलवार का दिन हनुमान जी की पूजा के लिए विशेष माना जाता है। ऐसे में आप किसी भी दिन हनुमान जी की पूजा कर सकते हैं, लेकिन विशेष कृपा के लिए आपको विशेष दिन का होना भी महत्व रखता है। इसलिए अगर आप अपने जीवन में पूरी तरह से निराश हो चुके हैं, आपका मन किसी भी काम में नहीं लगता है, या फिर आपको ऐसा लगता है कि आपके घर पर किसी ने तंत्र, मंत्र या फिर नकारात्मक शक्तियों का घेराव कर दिया है, या फिर आपके घर में कलह क्लेश की वजह से अशांति बनी हुई है, तो हनुमान जी का यह एक अचूक उपाय अगर आप करेंगे तो आपके जीवन से सारी परेशानियां, सारे दुख दूर हो जाएंगे। इस उपाय को करने के लिए आपको आटे का चौमुख दीपक बनाना है, जिसमें हनुमान जी पर 80 लौंग चढ़ाने का विधान शास्त्रों में बताया गया है। मंदिर में जाकर इस चौमुख दीपक से अगियारी करके 80 लौंग को हनुमान जी को अर्पित कर दे। फिर कम से कम 11 बार हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करें। फिर हनुमान जी से अपने परिवार में शांति और अपनी परेशानियों का अंत करने की मनोकामना मांगे।
अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो आपके परिवार में न केवल शांत रहेगी, बल्कि आपके जीवन में तरक्की के नए नए रास्ते भी खुलेंगे। इसी के साथ आपने आटे के दीपक में जो 80 लवंग लौंग डाली है, तो अगर आप पूजा करने के बाद इन्हें घर लाकर एक लाल रंग के कपड़े में बांधकर उसे अपने घर के मुख्य दरवाजे पर लटका देते हैं, तो आपके घर में जितनी भी नकारात्मक शक्तियां होंगी वो घर से उल्टे पैर भाग जाएंगे। आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होगा और घर का वातावरण सुखद बनेगा और हनुमान जी खुद आपके घर की सुरक्षा करेंगे। इसके अलावा गुरुजी ने परिवार को नजर दोष से बचाने के लिए और तंत्र या मंत्र या फिर बुरी शक्तियों से सुरक्षा करने के लिए, अब चलिए हनुमान जी का एक और उपाय आपको बताते हैं। तो दोस्तों, गुरुजी ने कहा कि अगर आपके घर में कोई भी दुर्घटना बार बार हो रही है या फिर नुकसान होते रहते हैं, तो आप एक पंचमुखी हनुमान जी की तस्वीर लेकर आए और उसे अपने घर के मुख्य द्वार पर टांग दीजिए। ध्यान रहे कि आपको हर मंगलवार को इस तस्वीर की पूजा करना जरूरी है। हनुमान जी को लड्डू का भोग लगाना है और एक सरसों का दीपक हर मंगलवार को आपको उस तस्वीर के नीचे जलाना होगा। इसके अलावा अगर आप अपने जीवन में शत्रु पर विजय प्राप्त करना चाहते हैं, अपने बल पौरुष और अपने धन को बढ़ाना चाहते हैं, तो हर मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर में चमेली का तेल वाला चौला जरूर चढ़ाए। इसी के साथ आप हनुमान जी के सामने शुद्ध देशी घी का दीपक भी जलाए और बूंदी के लड्डू का भोग लगाए और हनुमान चालीसा, बजरंग बाण संकट मोचन, हनुमान स्टक और सुंदर कांड में से किसी भी एक कारण का पाठ करे, क्योंकि हनुमान जी का केवल नाम स्मरण करने से ही आपके सारे कष्ट दूर हो जाएंगे, आपको अपने शत्रु पर विजय प्राप्त होगी। आप हनुमान जी की साधना जिस रूप में भी करते हैं, आपको उसकी विशेष फल की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, ये थे गुरु जी के बताए हुए कुछ अचूक उपाय, जिससे करने के बाद आपको हर बाधा से मुक्ति जरूर मिलेगी। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों की गुरु जी के बताए हुए उपाय आपको जरूर पसंद आए होंगे। तो अगर आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव दोस्तों, धन्यवाद।